Hello guys, so again welcome to the next series of recursion. Last two lectures हम लोगों ने Recursion पे डिस्कशन किया, टाइप्स ऑफ Recursion पे बात की। दो टाइप्स से हमने Recursion के प्रोग्राम देखे। वन जहां पर हमने मेन को रिकर्सिव बनाया था ना, याद है फर्स्ट लेक्चर। और सेकंड में मैं आपको एक ड्रॉबैक मैंने आपको बताया था कि यदि ऐसे प्रोग्राम जहां पर आप यूजर से डेटा रीड कर रहे हैं वहां पर आप फिर उस फंक्शन को रिकर्सिव नहीं बना सकते, क्योंकि अगर आप फंक्शन को रिकर्सिव बनाएंगे जहां पर आप यूजर से डेटा रीड कर रहे हैं तो वो आपसे एवरी टाइम डेटा रीड करवाएगा, ओके, और वो नॉन फ्रेंडली प्रोग्राम होगा क्योंकि यूजर हमेशा एक बार डेटा एंटर करके अपना कोड एग्जीक्यूशन चाहता है। तो हमने last time series of one to N का प्रोग्राम देखा था और मैंने आपको कुछ असाइनमेंट भी दिए थे एंड I hope कि शायद वो असाइनमेंट आपने बनाए हों, लेकिन फिर भी बनाए हैं तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज हम देखते हैं फिर से वही कोड कि how to find out factorial of number using recursion and how to find out a reverse of number using recursion. Okay, तो अब आप देखिए, यदि मुझे एक नंबर का फैक्टोरियल कैलकुलेट करना है and it's a recursive based application, तो यहां पर हमने सिंपल मेन में एक ही काम किया, यूजर से एक नंबर लिया, C L R S C R, printf, enter a number, उसको हमने स्कैन किया एन में, scan f percentage d comma ampersand of n, और एक फंक्शन कॉल किया सिंपली फैक्टोरियल के नाम से, जहां पर हमने एन की वैल्यू पास की है एज एन आर्गुमेंट, और इसका रिजल्ट स्टोर करने के लिए हमने एक एफ वेरिएबल ले लिया, ठीक है, कि जो भी वैल्यू रिटर्न होगी वो एफ में आ जाएगी and this is your factorial, और हमने इसको प्रिंट कर दिया, print f factorial is percentage d comma f, that's it, and get C H. यहां पर मेन रिकर्सिव नहीं है क्योंकि हमने डेटा यूजर से एंटर किया है, ओके। लेकिन अब ये फैक्टोरियल के फंक्शन को जब मैं डिफाइन करूंगा तो मेरे पास दो चॉइस है। अगर मैं इस फंक्शन को डिफाइन करता हूं फैक्टोरियल, तो चूंकि सिंस हमने n as an argument pass किया है, ओके, तो इसको रिसीव करने के लिए हमने यहां पर एक पैरामीटर भी ले लिया, इंटीजर n, same नाम ले लिया हमने। अब यहां पर आपके पास दो चॉइस है बेटा, या तो आप इस फैक्टोरियल फंक्शन को लूप से बना लें और फैक्टोरियल कैलकुलेट कर लें, या फिर आप इसको रिकर्सिव बनाएं। तो लूप से तो आपने पहले भी पढ़ा होगा, इसको रिकर्सिव बेस्ड कैसे बनाना है वो हम देखते हैं। तो हमने क्या किया, यहां पर एक स्टैटिक वेरिएबल लिया local of this factorial integer f, जिसकी इनिशियल वैल्यू हमने रखी है वन। स्टैटिक क्यों लिया, आई होप you understand, क्योंकि इसका इनिशियलाइजेशन मुझे एक ही बार करना है फर्स्ट टाइम पे, तो हमने इसको स्टैटिक लिया। अब हमने कंडीशन क्या चेक की है, यदि n ज़ीरो है, जो n आपने पास किया है और जो ये n है, अगर इसकी वैल्यू ज़ीरो है तो फंक्शन रिटर्न हो f की वैल्यू के साथ, और ये f जो यहां से पास होगा ये इस f में असाइन होगा जो कि मेन का लोकल वेरिएबल है। ओके, और ये जो f है आपका ये फैक्टोरियल का लोकल वेरिएबल है जिसकी इनिशियल वैल्यू अभी वन है। ये कब, यदि n ज़ीरो है तो f रिटर्न हो, अदरवाइज हमने बोला f equal to f into n। Else लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि एक स्टेटमेंट से आप वैसे भी रिटर्न हो रहे हैं। N minus minus and again I call factorial inside this factorial with the value of n। आपको लास्ट लेक्चर अगर याद है तो मैंने इसका ड्रॉबैक भी आपको बताया था कि जितनी बार आपका प्रोग्राम फैक्टोरियल को कॉल करेगा वो हर बार नया n मेमोरी एलोकेट करेगा। लास्ट लेक्चर आप देखिए, आप लास्ट वीडियो आप देखिए, आपको समझ में आएगा कि हमने क्या कॉन्सेप्ट यूज किया था। ओके, अब आप देखिए इसको अपन एग्जीक्यूट करते हैं। सपोज मैंने n की वैल्यू फर्स्ट टाइम पे ही एंटर की जीरो, मतलब यूजर से जो हमने लिमिट ली है अगर वो जीरो ली है, फैक्टोरियल फंक्शन ने यहां से n पास किया, इस n की वैल्यू कितनी हुई जीरो। स्टैटिक के कारण f का इनिशियलाइजेशन वन हो गया। अब इसने कंडीशन चेक की, क्या n ज़ीरो है? यस, n आपने जीरो पास किया था, n की वैल्यू जीरो है, यस। अगर n की वैल्यू जीरो है तो ये रिटर्न कर देगा f को, और रिटर्न हो गया मतलब फंक्शन दोबारा नहीं जाएगा फिर, है ना, क्योंकि रिटर्न का मतलब ही होता है कि फंक्शन वापस आ गया है। ये रिटर्न स्टेटमेंट क्या लेके आया, f, किस वैल्यू के साथ, वन। तो इस f की वैल्यू कितनी हो गई, वन। आउटपुट आएगा फैक्टोरियल इज वन, तो बिल्कुल सही है, जीरो का फैक्टोरियल वन होता है। Got my point. लेकिन यदि मैंने n की वैल्यू दी है फाइव, इस f में अभी कुछ भी नहीं है, ये n एज एन आर्गुमेंट फाइव लेके गया, तो इस n की वैल्यू कितनी हो गई, फाइव। ध्यान देना इसको, है ना, फर्स्ट टाइम पे n की वैल्यू हुई five and it's a four byte of variable, five value लेके गया। स्टैटिक के कारण f का इनिशियलाइजेशन फर्स्ट टाइम पे कितना हुआ, वन, और ये एक ही बार होगा one, next time it consist the previous value, है ना, हमने बात की है। क्या n ज़ीरो है? नहीं है। F equal to f into n, five into one, five into one कितना हुआ, फाइव, तो f में वैल्यू आ गई five. n minus minus, n कितना हुआ, फोर। अब ध्यान देना, इस n की वैल्यू हुई है फोर, दोबारा फैक्टोरियल फंक्शन कॉल होगा और वो फिर नए वाले n को असाइन कर देगा फोर, मतलब फिर से एक वेरिएबल ने मेमोरी एलोकेट की है n ने, किस वैल्यू के साथ, फोर। सेकेंड टाइम का जो एग्जीक्यूशन होगा वो इस n को लेके होगा। स्टैटिक के कारण f तो पुरानी वैल्यू कंसिस्ट करेगा, दैट इज फाइव है अभी इसकी। क्या ये n ज़ीरो हो गया? नहीं। F equal to f into n, five into four, twenty, n minus minus, ये एन हुआ थ्री, फिर से फैक्टोरियल ने एन पास किया, तो अब जो एन पास किया उस एन की वैल्यू कितनी है थ्री, तो जो नया एन मेमोरी एलोकेट करेगा वो किस वैल्यू के साथ करेगा थ्री। अब एग्जीक्यूशन इस एन को लेके होगा, ये एन जीरो नहीं है, f equal to f into n, three into twenty sixty, n minus minus two, next time फिर एक और एन टू के साथ इस एन को लेके फिर एग्जीक्यूशन होगा, क्या ये जीरो है? नहीं है, f equal to f into n, sixty into two one twenty, n minus minus one, फिर से फैक्टोरियल, फिर एन मेमोरी में आया वन के साथ, क्या ये जीरो हो गया? नहीं, f equal to f into n, one twenty into one, one twenty, n minus minus zero. अब जब ये एन पास होगा तो फिर से एन आएगा, लेकिन अब जो एन आया है उसकी वैल्यू कितनी आई है जीरो। क्या एन जीरो है? यस, रिटर्न हुआ, लेकिन एक ही वेरिएबल ने one two three four five six seven time memory allocate की है। अगेन द सेम ड्रॉबैक कि अगर मैं बजाय Recursion के लूप से बनाता तो शायद ये एक ही बार में मेमोरी एलोकेट कर लेता, एक ही बार मेमोरी एलोकेट करता, शायद क्या एक ही बार मेमोरी एलोकेट करता, लेकिन Recursion में इसने बार बार मेमोरी एलोकेट की है। बट फाइनली आपको इस एन की जीरो पर एफ रिटर्न होगा, और एफ क्या वैल्यू लेके रिटर्न हुआ है 120, ये 120 इस एफ को असाइन होगा, and now you will get the output factorial is 120। तो this is what factorial of a number using recursion की एक नंबर का फैक्टोरियल कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये प्रोग्राम अक्सर एग्जाम्स में, इंटरव्यूज में पूछा जाता है। ठीक है, अब यहां पर आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं, क्योंकि आपने जो वेरिएबल डिक्लेयर किया है वो इंट है, आप इसको लॉन्ग भी ले सकते हैं। If you find, if you want the factorial of a number which is more than three two seven six seven, यदि टू बाइट है तो ओके, आप लॉन्ग लेके भी इसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। But this is what the concept जो हम अभी बात करने वाले हैं, मैं पिछले दो लेक्चर से आपको बोल रहा हूँ, यहाँ पर हमारा भी कॉन्सेप्ट Recursion के ड्रॉबैक को समझना नहीं है, हमारा कॉन्सेप्ट Recursion को समझना है, ताकि हम जब ट्री क्रिएशन पे या इन ऑर्डर प्री ऑर्डर पे आए तो एटलीस्ट आपको ये समझ में आए कि कैसे हम Recursion को अप्लाई करने, करते हैं। ठीक है, तो ये जो तीन लेक्चर्स मैंने आपको बताए हैं आप इसको बहुत अच्छे से समझिए, क्योंकि अब इसके बाद एक असाइनमेंट अभी भी आपका रहेगा, वो आपको ही बनाना है, reverse of number using recursion, वो आपको ही ट्राई करना है। उसको ट्राई करिए, अगर नहीं हो रहा है तो कमेंट करिए, फिर मैं आपको वो समझाऊंगा, लेकिन एटलीस्ट आप एक प्रोग्राम खुद से ट्राई करिए। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.